नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूपीएससी अड्डा 247 पे। देखिए, supertech twin towers की बात आपने काफ़ी ज़्यादा सुनी भी होगी और रिसेंटली ये काफ़ी ज़्यादा news में भी है। रीज़न क्या है कि इनको अब गिराया जाने वाला है। ये जो twin tower आपको इस इमेज में दिख पा रहे हैं, इनको डेमोलिश किया जा रहा है और इसके लिए सैंतीस सौ किलो एक्सप्लोजिव जो है वो भी आ चुका है। सिर्फ 10 सेकंड के अंदर ये 40 मंजिला दोनों इमारतें जो है वो ध्वस्त हो जाएंगी। और इसके अलावा आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, नोएडा का जो supertech twin tower है उसको डिमोलिश करने के जो ऑर्डर है वो सुप्रीम कोर्ट ने दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ही इसकी डेट भी फिक्स करी है। तो ऐसा क्या रीज़न हो सकता है कि ये जो twin tower है supertech के द्वारा बनाए गए, supertech दरअसल एक रियल एस्टेट कंपनी है जो बैंकरप्ट हो चुकी है। मार्च 2022 में आपने इसके बारे में जो news है वो भी शायद ज़रूर सुनी होगी। तो supertech के जो twin tower है वो डेमोलिश किए जाएंगे, इनके पीछे रीज़न क्या है, ये जो पूरा मामला है इसको समझने की कोशिश करते हैं हम इस वीडियो में। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपको जरूर याद दिला दूं कि सिंपली आपको अड्डा 247 जो एप्लीकेशन है वो ज़रूर डाउनलोड करना है। आपने शायद इसको डाउनलोड अभी तक नहीं किया है, बहुत से अच्छे अच्छे फीचर इसमें अवेलेबल हैं, तो प्लीज़ डाउनलोड अड्डा 247 एप्लीकेशन। उसके अलावा यदि आप किसी कोर्स को लेकर अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं complete morning 2.0 live batch for the pre plus main plus C SAT अब लाइव होने जा रहा है 26 अगस्त से, तो आप इसको भी एनरोल कर सकते हैं। प्राइस अगर आपको ज़्यादा लग रही है तो प्राइस के लिए बिल्कुल भी ना घबराएं, वाई फाइव सेवन टू जो डिस्काउंट कोड है उसका यूज़ करें, ये आपके लिए मिरेकल कोड साबित हो सकता है। आपको हैवी डिस्काउंट देखने को मिलेगा, सिंपली 75% तक का डिस्काउंट आपको मिल सकता है। उसके अलावा प्रीमियम फाउंडेशन बैच जो मुखर्जी नगर की बेस्ट फैकल्टीज़ है उनके द्वारा भी लाइव होने वाला है। ओके, और अगर आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टेट पीसीएस को लेकर भी अच्छे अच्छे कोर्सेज अवेलेबल हैं। फिर चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, सभी की पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी अच्छे फैकल्टीज़ के साथ में जो काफ़ी अच्छा कंटेंट है वो आपको मिल जाएगा। लाइव क्लासेस है, बाईलैंग्वेज कोर्स है। और प्राइस के लिए आपको मैं फिर से याद दिला दूं, वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो आपको यूज़ करना है। और ये कोड आप किसी भी कोर्स को परचेज करते टाइम पे एनरोल कर सकते हैं। I mean UPSC, state PCS, banking, SSC सभी में ये काम करेगा, सभी में आपको डिस्काउंट मिल सकता है। तो देखिए, अभी के लिए जो news हमारे सामने आई है उसमें नोएडा के सेक्टर 93 में जो supertech twin tower है उनको गिराने की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। 28 अगस्त को दोपहर दो बज के तीस मिनट पे ये जो दोनों टावर हैं इनको ब्लास्ट करके ध्वस्त कर दिया जाएगा। इसके लिए सभी जो प्रिपरेशन है वो भी कंप्लीट की जा चुकी है और 32 मंजिला बिना अभी तक ये इमारत बनी है। वैसे इसका जो प्रोजेक्ट था वो 40 मंजिला था, तो इमारत को गिराने के लिए करीब सैंतीस सौ किलो जो एक्सप्लोजिव है, जो विस्फोटक है, उसका इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा। जिस दिन ये भवन गिराए जाएंगे दोनों, उस दिन एक्सप्रेसवे, जो नोएडा एक्सप्रेसवे है, उसको कुछ समय के लिए बंद कर दिया जाएगा। उसका यातायात थोड़ा डिस्टर्ब रहेगा, आसपास के जो अपार्टमेंट्स उनको खाली करवाया जाएगा। मतलब एक तरह से जो पूरी जो तैयारी है वो करवाई जाएगी। 500 पुलिस वाले होंगे, बहुत बड़े स्केल पर ये डिमोलिशन किया जाएगा। इसके अलावा आसपास की इमारतों में रहने वाले लोगों को दिन भर के लिए ही जगह जो है खाली करनी पड़ेगी। लेकिन हमारे सामने जो सवाल है वो ये है कि इन दोनों टावर्स को डेमोलिश क्यों किया जा रहा है। और देखिए, ये कोई अभी की न्यूज़ नहीं है, ये पिछले साल भी न्यूज़ हमारे सामने आई थी। इस तरह की पहले भी काफ़ी एक साल से ही ये जो न्यूज़ है वो चल रही है। और वैसे भी देखिए, जो सवाल है उसके बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि इतने बड़े प्रोजेक्ट में ये जो बिल्डिंग्स बनाई गई हैं इनको क्यों डेमोलिश किया जा रहा है। अब देखिए, इस पूरे मामले की जो जांच है वो सुप्रीम कोर्ट के अंडर चल रही है। दरअसल इन टावरों के निर्माण में जो शर्तें हैं उनका उल्लंघन करने का जो आरोप है वो लगाया गया था। मतलब निर्माण के अंदर जो शर्तें बनाई गई थी, जो कंडीशंस है कंस्ट्रक्शन की, उनका वॉयलेशन हुआ है, इसलिए ऐसा किया जाएगा। वैसे देखिए, 40 मंजिला twin tower जो है वो नोएडा के सेक्टर 93 में स्थित है और इनका निर्माण जो है वो शुरू हुआ था 2009 के अंदर और 950 से अधिक जो फ्लैट हैं इन दोनों इमारतों में बनाए जाने थे। हालांकि कई खरीदारों ने भवन की योजना में बदलाव का आरोप लगाते हुए 2012 में इलाहाबाद हाईकोर्ट का दरवाज़ा भी है खटकाया था। और अगर हम इस प्रेजेंट में प्रोजेक्ट की बात करें तो इसमें 633 लोगों ने फ्लैट बुक कराए थे, जिनमें से 248 लोगों को रिफंड कर दिया जा चुका है और 133 अन्य परियोजनाओं में स्थानांतरित हो चुके हैं। लेकिन दो सौ बावन फ्लैट जिन्होंने खरीदे हैं वो अभी भी इसी में इन्वेस्ट कर चुके हैं। वर्ष 2014 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने नोएडा प्राधिकरण को कड़ी फटकार लगाई थी और ये कहा था कि ट्विन टावर्स को अवैध घोषित करके इनको ध्वस्त कराने का जो आदेश है वो दिया जाए, जिससे जो ज़मीन है वो खाली हो सके। हालांकि तब सुप्रीम कोर्ट ने इस आदेश के ऊपर स्टे लगा दिया था और ये जो कार्यवाही है पूरी सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी थी। अच्छा, इसकी टाइमलाइन एक बार हम शुरू से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, नवंबर 2004 में नोएडा विकास प्राधिकरण ने सेक्टर 93 ए के अंदर नोएडा में एक हाउसिंग सोसाइटी निर्माण के लिए supertech को जमीन का एक भूखंड जो है वो दिया था। supertech एक रियल एस्टेट कंपनी है जो बैंकरप्ट हो चुकी है और supertech लिमिटेड ने नवंबर 2005 में एक एमराल्ड कोर्ट नाम से एक ग्रुप, जो हाउसिंग ग्रुप है, उसकी शुरुआत करी थी। जून 2006 में supertech को उन्हीं शर्तों के तहत अतिरिक्त भूमि जो है वो भी आवंटित की गई थी ताकि इन दोनों ये जो निर्माण है दोनों टावर्स का वो हो सके। और इन टावर के निर्माण के दौरान अगर हम बात करते हैं तो एन बी आर 2006 और एन बी आर 2010 ये नोएडा विकास प्राधिकरण के नियम हैं दोनों, जो संशोधन भी हो चुके हैं, इनका उल्लंघन करने का जो आरोप है वो लगाया था एक तरीके से। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, ये दो जो मंजिल है, ये दो मंजिल है, ये आसपास के एरिया में काफ़ी ज़्यादा कंजक्टेड है, काफ़ी ज़्यादा कम दूरी पर बनाई गई है। जिसके अनुसार क्या था, इसके अनुसार यही नियम, इन नियमों में यही बात कही गई है कि इन भवनों के निर्माण के दौरान आसपास के अन्य भवनों के बीच की उचित दूरी का ध्यान जो है वो नहीं रखा गया है। उसके अलावा इन ट्विन टावरों के निर्माण के दौरान जो अग्नि सुरक्षा के मापदंड हैं और खुले सुरक्षा के मापदंड हैं, इनका भी उल्लंघन जो है वो किया गया है। फिर 2009 में पूरा मामला कोर्ट पहुंच गया और एमरल्ड कोर्ट के निवासियों ने कानूनी लड़ाई लड़ने का फैसला लिया। इसके खिलाफ 2010 में कोर्ट में एक पिटीशन लगाई गई और मामले की कार्रवाई नहीं होने के कारण यहाँ पर पूरी जो सोसाइटी थी इन्होंने मिलकर इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो दरवाज़ा है वो खड़खड़ाया था। हाई कोर्ट में करीब डेढ़ साल तक मामले की सुनवाई चलती रही और इसके बाद अप्रैल 2014 में हाई कोर्ट ने विवादित टावर को गिराने का आदेश दे दिया। इतना ही नहीं, कोर्ट ने आरोपी नोएडा अथॉरिटी के अधिकारियों के खिलाफ भी कार्रवाई करने की जो बात है वो कही थी और जो कि काफ़ी अच्छा फैसला था। लेकिन चूंकि बाद में सुप्रीम कोर्ट की यदि हम बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने इन्वेंशन किया, इस पूरे फैसले पर स्टे लगाया और सात साल तक सुप्रीम कोर्ट में ये जो मामला है वो चला। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है वो भी डेमोलिशन का ही है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर एक तरीके से डेट भी खुद ही फिक्स करी है। एक सवाल आप पूछ सकते हैं कि जो दो सौ बावन फ्लैट्स खरीदने वाले लोग हैं इनका क्या होगा? तो देखिए, कोर्ट ने अपने फैसले में फ्लैट खरीदारों का भी ध्यान रखा है। अदालत ने बिल्डर को दो महीने के भीतर फ्लैट खरीदारों को 12% वार्षिक ब्याज के साथ दो महीने के भीतर सभी राशि वापस करने का जो निर्देश है वो दिया था। और साथ ही बिल्डर को रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन को दो करोड़ रुपए देने का जो जुर्माना है वो भी लगाया गया। और मार्च 2022 में supertech कंपनी को national company law tribunal NCLT के द्वारा दिवालिया घोषित किया जा चुका है और कंपनी पर अभी 1200 करोड़ रुपए का कर्ज है। इसके लिए आप यहाँ पर ये news भी देख सकते हैं, real estate developer Supertech declare bankrupt by NCLT। ये मार्च 2022 की news है। supertech वैसे भी देखिए बैंकरप्ट हो चुकी है, आपने ये news शायद पहले भी पढ़ी होगी I think. और इसी के द्वारा बनाए गए जो twin tower है इनको अब डिमोलिश किया जा रहा है, पूरी तैयारियां जो है वो की जा चुकी है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना ऑर्डर निकाला है उसमें हर तबके का ध्यान में रखते हुए इसको डिमोलिशन करने का जो आदेश है वो दिया है। तो इसलिए एक तरीके से ये जो twin tower है इनको डिमोलिश किया जा रहा है। ये है पूरी कहानी twin tower के डेमोलिशन की। आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। ये था इस वीडियो पूरा का, ये था इस वीडियो का पूरा एंड। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, लाइक शेयर करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। Thank you.